ये बात तो समझ में आ गई कि आपने इस्तीफा दे दिया, एक मसला हुआ, आपने इस्तीफा दे दिया। अब ये बाई इलेक्शन है, तो अब ऐसा कौन सा मसला आ गया कि आप दोबारा चुनाव लड़ लें? आप तो बाइकआउट कर देते, किसी किसान को लड़वा देते। आप फिर कहते कि ये जब तक काले कानून वापस नहीं होते तब तक विधानसभा का मुंह नहीं देखूंगा।
ये बात आप अकेले नहीं कहते हैं।
ये ऑपोजिशन के भी लोग कह रहे हैं।
नहीं नहीं, आप सुनो ना, अब ये बात आप अकेले नहीं कह रहे, ये बात कांग्रेस के लोग भी कह रहे हैं और भाजपा के लोग भी कह रहे हैं।
जी
लेकिन मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहता हूँ कि जो कांग्रेस के लोग बारी बारी ये बात कहते हैं कि अभय सिंह को चुनाव नहीं लड़ना चाहिए था, अभय सिंह ने तो इस्तीफा दिया था।
जी।
मैंने जब इस्तीफा दिया था तो मैं अपने विधानसभा क्षेत्र के लोगों के पास पहले जाकर के आया था और उन सब से सलाह मशवरा किया मैंने और पूछा था कि आप मुझे बताओ इन हालात में मुझे क्या फैसला लेना चाहिए।
हम्म।
मेरे विधानसभा क्षेत्र के लोगों ने मुझे खुल करके कहा कि आप जो भी बड़ा फैसला लोगे हम आपके साथ रहेंगे। और मैंने जब उनके आगे जिक्र किया कि मुझे अगर इस्तीफ़ा देना पड़े तो उन्होंने कहा कि एक मिनट की देरी मत करना। मैंने रिजाइन भी अपने हलके के लोगों के कहने से दिया और आज अगर मैं चुनाव लड़ रहा हूँ, उम्मीदवार हूँ, तो उस उम्मीदवारी के पीछे भी मेरे विधानसभा क्षेत्र के हज़ारों किसान इकट्ठा हुए और उन किसानों ने एक बड़ी Mahapanchayat करी और उस Mahapanchayat के अंदर उन्होंने चौधरी ओम प्रकाश चौटाला को इनवाइट किया, जो हमारी पार्टी के सुप्रीमो हैं।
हम्म।
उनको इनवाइट करके उन्होंने ये बात उनके सामने रखी कि इस्तीफ़ा भी हमारे कहने से दिया और चुनाव लड़ने का सवाल जो है तो हम आपसे मांग करते हैं कि आप अपनी पार्टी की टिकट अब की बार अपनी मर्जी से नहीं दोगे, हम अपनी भावनाएं आपके सामने रखते हैं, आप अब की बार का टिकट हमारे कहने से दो ताकि आने वाले समय में किसान आंदोलन और ज़्यादा मजबूत हो सके। और उसी को ध्यान में रख करके जब लोगों ने ये डिमांड करी चौटाला साहब के सामने कि हमारी टिकट अब की बार जो है, आपकी टिकट अब की बार हमारी है और हमारा उम्मीदवार अभय सिंह चौटाला है, हज़ारों लोगों ने ये बात उनके सामने कही। चौटाला साहब ने फिर भी बहुत बार लोगों को बारी बारी ये बात कही, जो वहाँ पे जो पंचायत में लोग आए हुए थे, कि आप एक बार फिर सोच लो, आप जो फैसला करोगे मुझे मंजूर होगा, लेकिन फिर भी आपको इस पे विचार करना चाहिए। अभय सिंह ने तो इस्तीफ़ा दे रखा है। लोगों ने कहा कि उन्होंने इस्तीफ़ा अपनी मर्जी से नहीं, हमारी मर्जी से दिया है और चुनाव भी हमारी मर्जी से ही हम उनको लड़वाएंगे। लोगों ने चौटाला साहब को मजबूर करके और मुझे चुनाव मैदान में उतारने का काम किया। मैं खास करके कांग्रेस के लोगों से एक बात आपके माध्यम से कहना चाहूँगा कि आज कांग्रेस किस बिना के ऊपर विधानसभा का चुनाव लड़ रही है? कांग्रेस ही कहते हैं कि हम किसान के बहुत बड़े हितैषी हैं।
आऊँगा मैं उस पर,
हाँ, मैं मैं आपको बता ही देता हूँ, आपको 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 आने दूंगा ही नहीं, मैं उससे पहले ही उसका जवाब दे नहीं आप, लेकिन मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि कांग्रेस जो बारी बारी ये कह रही है कि अभय सिंह चुनाव मैदान में नहीं आने चाहिए थे, उनसे ये पूछने वाला हो कि आज आप किस आधार के ऊपर यहाँ चुनाव लड़ रहे हो?
कांग्रेस पे भी आऊँगा ना। ना ना, अरे सर आपको पता है कि मैं कभी भागता तो नहीं हूं। मैं
अगर आप किसान के हितैषी हो तो मैंने किसानों के हित में इस्तीफा दिया था, फिर तो उनको मेरा स्वागत करना चाहिए था, उनको अपना उम्मीदवार उतारना नहीं चाहिए था। आज वो भारतीय जनता पार्टी की कैसे मदद हो सकती है, ये लगातार पिछले सात साल से हुड्डा जो है इनके साथ मिला हुआ है।
आ जाऊंगा सर, मेरे लिस्ट में कांग्रेस भी है, बीजेपी भी है, जेजेपी भी है, वो एक पार्टी हलोपा है वो भी है, सब है मेरे पास। और इसलिए लिख के रखता हूँ कि मैं पढ़ता तो नहीं हूँ, और भी होगा जितना है सब, हाँ हाँ वो सब है इसमें।
कोई और भी कोई कोई और भी नई पार्टियों के नाम लिख लो।
ये जो।